क्या बीजेपी विधायक योगी की जान लेना चाहते हैं या धोखा धड़ी में ऐसा हुआ दोस्तो इस खबर से बीजेपी में खलवली मची हुई है आखिर क्या है पूरा मामला बताएंगे विस्तार से लेकिन सबसे पहले अगर आप भी भरकाऊ मीडिया गोधी मीडिया का दिल से विरोत करते हैं तो इस वीडियो को एक लाइक कर दीजे अगर आप भी इस चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर पास में लगे बेल आइकन को दबा ले जिससे जो खबर आपको गोधी मीडिया नहीं दिखाएगा वो आपको यहाँ देखने को सबसे पहली मिलेगा कोविट पॉजिटिव होने के बाद सीम योगी से मिलने वाले बीजेपी विधायक पर मामला दर्ज डीम के आदेश पर हुई एफ आई यार उत्तर प्रदेश के महाराज गंजीले के विधायक जैमंगल कनोजिया को कोविट पॉजिटिव होने के बाद घूमना मेहगा है असल में कनोजिया चार दिन पहले ही कोविट पॉजिटिव हुए थे और उसके बावजूद वगूम रहे थे और उन्होंने गोरफपूर में गोरफनात मंदिर में जाकर सीम योगी आदित्यनात से भी मुलाकात की थी और मंदिर के दर्शन भी किये थे लहाज अब उनक सतेंद्र कुमार के निर्देश पर नगई यो आलोक कुमार सिंग ने बीजेपी विधायक के खिलाफ सदर कोतवाली में महामारी अधिनियम के तहत मुकदमा दर्श कराया है जिसके बाद उनकी मुश्किले बढ़ गई है असल में सोशल मीडिया में बीजेपी विधायक जै रिपोर्ट दर्श करायी गई जानकारी के मुताबिक कोविट के लक्षन आने के बाद उनका टेस्ट कराया गया था और 14 जनवरी को उनकी रिपोर्ट पॉजितिव आई थी तो वहीं 15 जनवरी को एक फोटो सोशल मीडिया पर वाइडन हुई जिसमें विधायक के साथ कई लोग खड़े हैं और इसकी जाच जिला प्रसाशन ने कराई जिसके बाद उनके खिलाफ कारवाई की गई हाला कि विधायक दावा कर रहे थे कि वह ठीक हो गए हैं मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक विधायक ने मकर संक्रान्ती पर गोरकपुर मंदिर में दर्शन किये थ यूपी से ही आया है विधायक पर चुनाव आचार सहिता का मामला दर्श हुआ है यूपी के गोरकपुर के खलीलाबाद के विधायक जैच चौबे पर उस पर पार्टी का जंडा लगा कर वाहन का इस्तमाल करने भीर जुटा कर भोजन कराने और कंबल वितरन को लेकर मामल पार दर्श किया है